खास करके इंडस्ट्री के वो ज्ञानी लोग जिनको स्ट्रेटेजिक management के बारे में कुछ भी पता नहीं है, उनका स्ट्रेटेजिक management शुरू भी नहीं हुआ। ये बात ध्यान से सुन ले सारे बच्चे, वार्निंग दे रहा हूं, एक जीरो नंबर, सीधा जीरो। भागने से करियर नहीं बनता, जूझने से बनता है। You will have to fight boss. और दस दिन में हो जाएगा, तू चिंता मत कर, रट लियो, ओ किताब दे दूंगा तेरे को, वो लेक्चर करा दूंगा मैं, सिर्फ मैराथन से ही हो जाएगा, तू मैराथन से ही पास हो जाएगा। वाह, सारे हो गए थे ना अपने टाइम में, उसमें से कई आज हमारे कलीग है। एक बहुत ज़रूरी बात जो सारे बच्चे ध्यान से कान खोल के सुन लें, मैं, मेरे पास बहुत सारे बच्चों के फीडबैक आते हैं, बहुत सारे टेलीग्राम चैनल्स पे आजकल एक नई परंपरा शुरू हुई है, एक बात चल रही है, डिबेट चल रही है, डिस्कशन ज्ञानी लोग करते हैं, और ख़ास करके इंडस्ट्री के वो ज्ञानी लोग जिनको स्ट्रेटेजिक management के बारे में कुछ भी पता नहीं है, वो ये फैलाते हैं डेलिबरेटली, ताकि आप उनसे ये डिमांड ना करो कि स्ट्रेटेजिक management का सिलेबस जल्दी कराओ। वो कहते हैं दस को दस लेक्चर में हो जाता है, ग्यारह लेक्चर में हो जाता है, और हर लोग ऐसे दस दस भाड़े के टट्टू भेज देते हैं टेलीग्राम चैनल पे, और वहाँ बच्चों के बीच में वो माहौल बनाते हैं, डिस्कशन करते हैं। ये षड्यंत्र है, आपके खिलाफ कॉन्स्पिरेसी है। ये बात ध्यान से सुन ले सारे बच्चे, वार्निंग दे रहा हूँ, एक बहुत सिंपलिस्टिक वार्निंग, और जिसको अच्छा नहीं लगे वो इस video को देखना यहीं से बंद कर दे और आगे चला जाए, क्योंकि क्लास तो हो गई आज की खत्म। वार्निंग ये है, बड़े कट टू कट वार्निंग है, थोड़ा मैं स्ट्रिक्ट होकर बोल रहा हूं क्योंकि ऐसे मैं बोलता नहीं हूं, आपको पता है मेरा ये लहजा नहीं है। वो जो दस लेक्चर में हो जाता है, पंद्रह लेक्चर में हो जाता है, इजी है। icai कोई, आपको क्या लगता है icai में क्या ऐसे ही गधे बैठे हैं? मतलब वहां ब्रेन नहीं है, एक से एक इंटेलिजेंट लोग बैठे icai में, एक से एक शानदार स्मार्ट लोग बैठे हैं बोर्ड ऑफ स्टडीज के अंदर। उनको पता है कि स्ट्रेटेजिक management अगर पचास नंबर का दिया है तो पचास नंबर फिफ्टी मार्क्स की टेस्टिंग कैसे करनी है, एग्जाम डिपार्टमेंट को पता है। वो क्वेश्चन पूछ देंगे। ऐसा ना हो कि आप fm तो कर लो जो हम कर ही रहे, और एसएम को इग्नोर मारते रहो कि थियरी है बाद में कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, और फिर अगले अटेम्प्ट में यही मिल रहे हो, क्योंकि फिर तो आना ही पड़ेगा, जब कहीं पास नहीं करोगे तो मैं ही पास कराऊंगा, ये भी बात सही है, ठीक है। Strategic management and financial management are equally important as far as ICAI exam department and board of studies is concerned, my dear friends, let me tell you very frankly. तो ये टेलीग्राम की डिबेट को टेलीग्राम की चैनल पे छोड़ेंगे आप सारे लोग, कसम खाइए मेरी, लिख के कमेंट दीजिए, yes sir we commit that we will not carried away by this. एक एक नंबर इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको लगता है कि स्ट्रेटेजिक management इजी है, हम लोगों ने बत्तीस तैंतीस लेक्चर में उसको किया है, तो उसको कंसोलिडेट कीजिए, अपना खत्म हो चुका है, अपने लेक्चर ओवर हो चुके हैं, बेहतरीन उसकी प्रिपरेशन कीजिए और उस इजी को और इजी बनाओ ना, उसके पचास के पचास लेके आओ ना यार। आपको मैं एक और जानकारी देना चाहता हूं कि प्रीवियस कोर्सेस में जहां जहां स्ट्रेटेजिक management हुआ करता था, सबसे ज्यादा ग्रुप टू में बच्चे उसी पेपर में फेल होते थे, नाइटमेयर बन गया था कई लोगों के लिए। वही, यही गप तब भी मारी गई थी पिछले कोर्स, पिछले से पिछले कोर्स, पिछले से पिछले कोर्स, और यही गप पूरी इंडस्ट्री में बच्चों के फेलियर का बहुत बड़ा रीजन बनती थी। पचास नंबर अगर इतना ही इजी है तो पचास पूरे लाओ ना यार।
पूरा ग्रुप निकल जाएगा तुम्हारा। अगर तुम स्ट्रेटेजिक management 50 स्कोर कर देते हो और financial management में क्लेम करते हो कि मैं कर ही दूंगा, तो जब 90, 95 नंबर, 100 नंबर इसी पेपर में कर दोगे तो बाकी में तो सिर्फ 40-40 लाना रह गया, तुम्हारा तो ग्रुप निकल जाएगा, तुम्हारा तो बहुत ग्रुप निकल जाएगा इस पेपर की वजह से। सो ये सब डिबेट में नहीं फंसने का, क्योंकि 99% लोगों ने finance ही पढ़ा रहे हैं अभी तक, उनका स्ट्रेटेजिक management शुरू भी नहीं हुआ। खूब एहसान किया है तो उन्होंने एक एक दो दो डेमो लेक्चर जुगाड़ करके कहीं से देख के, हाँ बेटा ये बहुत ईजी है, इसमें कुछ नहीं होता है, स्ट्रेटजी बनानी होती है। अबे स्ट्रेटजी होती क्या है बता तो भाई, बनानी होती है। वो डेमो टाइप के छोटे मोटे लेक्चर डाल के आपको बहला फुसला के रखा गया है ताकि आप finance उनसे पढ़ते रहिए, वो finance ही पढ़ाना आता है। स्ट्रेटेजिक management उन्होंने नहीं पढ़ा है, और पढ़ा भी है तो रटा है, पढ़ाना नहीं आता। उन्होंने अपने लाइफ में केस स्टडी नहीं पढ़ी, वो आईएम से नहीं आते हैं, ठीक है। केस स्टडी हटाए हुए सिलेबस में पास करके वो ca बने, केस स्टडी पढ़ के नहीं बने, अभी आते हैं एग्जाम में। तो मैं आपको बिल्कुल दो टूक ये बात थोड़ी हार्श बोल रहा हूं ना आज। Teacher and books are always good, let me tell you very frankly. Finance हम भी पढ़ रहे हैं, दुनिया भी पढ़ रही है, बेस्ट पढ़ रहे हैं। 5 एक्सपर्ट बिठा के कंपेयर करा लेना, तुमको पता चल जाएगा हम किस लेवल पे जा रहे हैं, ठीक है, नेक्स्ट लेवल पे जा रहे हैं, बात खत्म है। और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के हिसाब से जा रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि हम स्ट्रेटेजिक management को उधर बंद करके डब्बे में रख दे, क्योंकि वो भी 85 नंबर का है। सुसाइडल काम आप कोई नहीं करेंगे, मेरे स्टूडेंट्स तो पक्का नहीं करेंगे, मैं माफ नहीं करूंगा। जब fm हमारी स्ट्रेंथ है और एसएम भी हमारी स्ट्रेंथ है, तो हमें तो दोनों में 50 टारगेट करना है ना बॉस। ये इजी है, ये बाद में हो जाएगा, आसान है, इसमें कुछ नहीं होता है, ये जानबूझ के आपको कहा जाता है ताकि आप उनसे लेक्चर की डिमांड ना करो कि सर fm तो ठीक है, वो तो हो ही रहा है, अपन 7वें लेक्चर में है, एसएम कब होगा, एसएम कब होगा। बच्चा रोज पूछता है क्योंकि फरवरी आ गई है, जनवरी खत्म होने वाली है, अब कब करेगा वो। तो आपको गोली दी जाती है और उसके लिए सिस्टमेटिक पैसे खर्च करके बंदे बिठाए जाते हैं चैनल्स पे और आपको भटकाया जाता है। आपको इस किसी भी षड्यंत्र का हिस्सा नहीं बनना। आपको SM in any case twentieth February तक या मैक्सिमम फर्स्ट मतलब end of the last week of February तक आपको खत्म करना ही पड़ेगा, क्योंकि रिवीजन कब करोगे? जब तुम इसको मार्च में पढ़ रहे होगे तो तुम शॉर्ट में पढ़ रहे होगे और आंसर शॉर्ट में नहीं लिखे जाते एसएम के। जब एक क्वेश्चन उठा के स्ट्रेटेजिक management के आंसर लिखने बैठोगे ना, इसकी हालत audit वाली हो जाएगी। फिर समझ में आएगा audit and strategic management are approximately similar type of subjects. दोनों में स्ट्रेटजी, स्ट्रेटेजिक management में एनालिसिस इंपॉर्टेंट होती है, जजमेंट बिगड़ेगी आंसर बिगड़ जाएगा, जीरो नंबर, सीधा जीरो, बड़ा वाला। तो ऐसी गलती कोई भी बच्चा नहीं करेगा, मेरी क्लास का कोई नहीं करेगा। मेरे पास बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं और अच्छे के लिए मैं उनको thank you बोलता हूं कि वो इस डिबेट को, डिस्कशन को मेरे तक ले आते हैं और मैं खुद सर्च करके ऐसे डिबेट डिस्कशन सर्च करके टीम को बोलता हूं मुझे दिखाओ कहाँ क्या चल रहा है, ये सब गलत चल रहा है, ठीक है। तो जिन्होंने लेक्चर शुरू नहीं किया वो लेक्चर बहुत ही इकोनॉमिकल रेट पे हमने दिया हुआ है, आप बाय कीजिए और देखिए और अपना करियर बनाइए।
भागने से करियर नहीं बनता, जूझने से बनता है। You will have to fight boss, ठीक है। गम है अंधेरी रात मगर आएगा रोशन सवेरा, आज अपना नहीं है तो क्या कल तो होगा तेरा। तो ये मेरी वार्निंग सारे लोग याद रखेंगे, टाइम से दे रहा हूं आपको। इन एनी केस अगर शुरू नहीं किया है तो फरवरी लास्ट वीक तक आपको स्ट्रेटेजिक management भी खत्म करनी पड़ेगी, क्योंकि fm तो जनवरी में खत्म हो गई, ऑलमोस्ट अपना ओवर हो रहा है। तो उसी तरह से स्ट्रेटेजिक management जिन्होंने नहीं किया उनको खत्म करना ही है, मैं सुनूंगा नहीं। और ये सारे बच्चों को बोल रहा हूं जो ca का एग्जाम देने वाले हैं may 24 के अंदर, ठीक है। तो ये सब बात टालने का डिमीन नहीं करता icai। icai मार्केट में जो कुछ भी चल रहा होता है, जो भी डिबेट डिस्कशन चल रही होती है, icai सब पे नजर रखती है। icai के बोर्ड ऑफ स्टडीज के टीचर्स को पता होता है कि मार्केट में टीचर लोग क्या अफवाह फैला रहे हैं, क्या बोल रहे हैं किस सब्जेक्ट के बारे में, बस उसकी तैयारी icai पहले कर लेता है। कौन सा चैप्टर नहीं पढ़ा रहे ढंग से, बस उसके पे क्वेश्चन सेट करने की तैयारी पहले कर लेता है, तभी तो तुम्हें वो चेकमेट करता है। तो icai के उस नब्ज को पकड़ो। टेलीग्राम की नब्ज icai की नब्ज नहीं है, icai की नब्ज वो है, मैं इनसाइडर भी हूं आउटसाइडर भी हूं, मैं दोनों जानता हूं, ठीक है। तो नब्ज ये है कि स्ट्रेटेजिक management केक वॉक नहीं होगी। अगर जो लोग बोल रहे हैं तो वो पाला झाड़ रहे हैं अपना, क्योंकि उनसे fm के साथ आप एसएम कल ही से ना मांगना शुरू कर दो, सर अभी तो एक भी लेक्चर नहीं आया सर, कैसे होगा सर। तो बेटा ऐसा है कुछ होता नहीं इसमें, कुछ नहीं, हाँ अ, 10 दिन में हो जाएगा, तू चिंता मत कर, रट लियो, ओ किताब दे दूंगा तेरे को, वो लेक्चर करा दूंगा मैं, सिर्फ मैराथन से ही हो जाएगा, तू मैराथन से ही पास हो जाएगा। वाह, सारे हो गए थे ना अपने टाइम में, छः छः अटेम्प्ट लगे थे इसी पेपर की वजह से, उसमें से कई आज हमारे कलीग है, <laughs> ठीक है, नहीं तो मेरे को नहीं पढ़ाना पड़ता, ठीक है। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, जिंदगी जीते रहो। Sorry, books and teachers are never bad, लेकिन जो ये डिस्कशन है दिस इज बैड, चाहे वो चैनल वाले चला रहे हो, चाहे एकेडमिक्स के लोग चला रहे हो, लेकिन जिस भी वजह से वो चला रहे हैं, इरादे नेक नहीं है। आपको फिर अगले अटेम्प्ट में इधर ही देखना चाहते हैं वो, आप उनके लिए बकरे हो, एक बार हलाल किया फिर दोबारा हलाल करेंगे रिपीटर में, ठीक है। Don't fall a prey of this kind of rumours, this is nothing like this is going to happen, ठीक है। थियरी हो या प्रैक्टिकल, icai दोनों को सीरियसली लेता है, इजी वो किसी को नहीं बनाता है, ठीक है। आंखों में पानी ला देता है, है ना। वो कुछ ऐसा सोचता है, एक शेर बोल देता हूं तुम्हें समझ में आ जाएगी बात। सिर्फ हाथों में खंजर ही नहीं, सिर्फ हाथों में खंजर, चाकू, हाथों में खंजर ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए। सिर्फ हाथों में खंजर ही नहीं, आंख, आंखों में पानी चाहिए। ए खुदा मेरा दुश्मन भी खानदानी चाहिए। तो icai एक खानदानी दुश्मन है, बड़े हाई क्लास हाई सोसाइटी से आया हुआ है, ठीक है। वो मतलब <laughs> वो इसी टाइप का है, तो वो कातिल भी है, वो मुंसिफ भी है, तुम्हें समझ में नहीं आएगा अभी, तो इसलिए सीरियसली लेना शुरू कीजिए एंड इन चक्करों में मत पड़िए। I request and wish you all the best.